आप सभी को जई मसीखी मेट भाई भाई भीनों इस सुन्दर से साम के लिए आप सभी मसीख भाई भाई भैनों को बहुत बहुत धन्वाद करते हैं और परमिशर का धन्वाद करते हैं प्रभी सुमसीख के नाम से कि सुन्दत से साम के लिए और रात्री के लिए हम दोवा करते हैं प्रात्ना करते हैं विंतिक करते हैं कि परमिशर जो आज आपने हमें जीवन दिया और सुबिस लेकर कि साम तक आपने हमें सुरचित रखा उसके लिए आपको बहुत सुक्रियादा करते हैं आपकी महिमा करते हैं आपकी प्रसंसा करते हैं आज इतने आज आज आपके बच्चे आपके बेटे और बेटियां इस समय प्रात्ना में उपस्तित हो रहे हैं प्यता परमिशर उनके जीवन में धेर सारी बरकत और आसीज दिने वाले ख़दाप है इसके लिए हम आपकी महिमा करते हैं आपकी प्रसंसा करते हैं कि परमिशर आपने अपने बच्चों को सुरचित रखा और सही टाइम पर वो पिता परमिशर आपसे दुआ कर रहे हैं प्रात्ना कर रहे हैं बिंति कर रहे हैं कि परमिशर आज उनके बच्चों के जीवन में जो भी किसे प्रकार के घटी और कमी है उसे पूरा करें यदि आज आज आपका विस्वास कमजोर है तो आपके जीवन में अनिक प्रकार की समझ्चाएं आएंगी अनिक प्रकार के दिक्कते आएंगी क्योंकि बिस्वास के बिना परमिशर को प्रसंद करना अन होना है हलेलुया क्या है अन होना है क्योंकि परमिशर को वचन के एतायदी आपके जीवन में आपको चमतकार चाहिए आपको आसीश चाहिए आपको बरकत चाहिए आपके बच्चों के जीवन में धेर सारी अच्छी मन भरी जो स्वास्त अनिक प्रकार की जो ताकत है जो आपके बच्चे श्ट्रोंग होगे जिस बात को ले करके वो आपको अंदर होना चाहिए बिस्वास तो मिर प्यों हमें इस चीज के लिए कभी भी नहीं घबराना और कभी भी चिंतित नहीं होना है कि क्या मेरे बच्चे आज जो अच्छे नहीं हैं यो क्या कभी सई नहीं होंगे परमिशन उन्हें रास्ता देगा उन्हें मार्ग देगा उन्हें बताएगा कि आपके बच्च गर की वह बाथ को लेकर बहुत ज़़ाओं कि आपको बिलकुन ही डरना और बिलकुन गहभरा ना है कि यदि आज आप परमीशर को पुकारते हैं तो परमीशर आपकी प्रात्पना को सुनेगा य हाज आज आप पर 돼 से मांगते हैं कि मेरे बेटे के जीवन में ये चीजज अच्छा हो जाए पेता, मैं चाहता हूं या चाहती हूं परमीशर आपकी प्रातना को सुनेगा, आप जब हातों को अपने घुटने को टेक करके अपने हातों को फैला करके जब आप दूआ करेंगे प्रात्ना करेंगे तो आपके जीवने परमिशर आपको धे सारी बर्कत दे रहा हलिलिया क्योंकि हमारे अंदर यदि हम परमिशर के प्रति अपना बीज बोते ही उसमें जरूर फलाएंगे एक बीज होता है वो विस्वास करता है कि एक बीज के वज़े से इसमें हजारों फल आएंगे तो वैसे आपके जीवन में है वैसे यदि आज आज आप परमिशर के प्रती परमिशर के वचन पे विस्वास करते हैं आप क्या हैं अपने बच्चों के लिए एक बीज हैं क्योंकि आपके बच्चे जब आगे बढ़ेंगे और अपने सरीर के दोरा अपने मांसी के दोरा अपने दिमाग के दोरा अपने हर एक चीज के दोरा अपने बिजनिस में अपने कामों में जब आगे बढ़ेंगे तो परमिसर ने हमें बहुत अच्छे से समझाया है जिस तरीके से बीज बोने वाले का दिश्टान ये बात आप जानते होंगे बाइबल में आपने पढ़ा होगा लुका कुष्टक में अध्याय जिस तरीके से साथ में लिखा है वहाँ पे परमिसर वचन क्या कहता अध्याय में लिखा है आठ में जब हम देखते हैं बीज बोने वाले का दिश्टान जिस तरीके से परमिसर ने में समझाया था और इसे मत्ती रची से मचार में पढ़ सकते हैं और मर्कुस में पढ़ सकते हैं और लूका के कुष्टक में पढ़ सकते हैं यहां पे परमिसर प्रभी स से होता है माली जेक राई के दाने का ही आप देखिए इतना छोटा सा होता कि आप उसे अपने उंगलियों से अपने हाथों से अच्छे से नहीं पगड़ सकते हैं लेकिन जब वही बीच अच्छे जगा अच्छे स्थान पे बोया जाता है अच्छी मिट्टी में बोया जाता अच्छे से उसे देख भाल के जाता है टाइम पी टाइम पानी डाला जाता है तो एक दिन वो ऐसा फल ऐसा पेड़ बनता है कि उसमें लाखों फल लगे होते हैं हजारों फल लगे होते हैं क्या आप जो सरसों का राई का चो पेड़ होता है क्या उस दाने को आप गिन सकते है या फिर गेहूं का जो पेड होता है क्या उसमें आप दाने गिन सकते हैं अनेको दाने होते उसमें अलेलिया तो ये चीज आज हमारे अंदर बिस्वास के दरा परमिशन है हमें समझाया और कहा एक बोने वाला बीज निकला बोते हुए कुछ मार के किनारे गिरा दिया और रोंदा गया और आकास के पच्चियों ने उसे चुन लिया कुछ चटान पे गिराया गया और उस उपज न पाया और जिस तरीके उसके अंदर तरी न रही जिस तरीके से पानी न मिलने से वो सूख गया कुछ जाडियों के बीज गिरा और जाडियों ने उसे साथ साथ बढ़ करके दबा दिया कुछ अच्छी भूमी पर गिरा और उग करके सौ गुनाव फल लाया यह का करके उचने उचे सब्द से कहा जिसके सुनने के कान हो वा सुन ले अलिया तो आज परमिस्टर हमें क्या समझाना चाहता है यदि आज हमारे अच्छे विचार अच्छे मन यदि परमिस्टर के वचन की ओर बढ़ते हैं ते मेरे हो इस सुन्दति समय के लिए परमिस्टर हमें ब्लेसिंग ही देना चाहता है हमें आसीस ही देना चाहता है हमें बरकत ही देना चाहता है यदि आज हमारा विस्वास गलत हो गया या फिर आपके बच्चे आपके बेटे और बेटिया कहीं गलत कोई काम करते हैं उसमें कभी फल नहीं आएंगे कभी भी आसिस नहीं आएंगे हो सकता है उस समय के लिहे आपको बहुत अच्छा लगे लेकिर लॉigण टाइम के लिए आपके जीवन में कभी फल नहीं आएंगे क्या कि परमीशर हमें समझाता है ये परमीशर के वान विस्वास के लिए नहीं कहता है ये हमारे चरित को दर्साता है यह हमारी जीवन को दर्साता है कि किस डारेक्शन में किस दिसा में आपको चलना है और आगे बढ़ना है कि कि परमिशन नहीं में आगे ही कहा है कि जो अच्छे फल जो गिरे जमीन में जो अच्छी जमीन पे गिरे उसमें सौ गुना फल आया तो आज आपके बच्चे जो हैं या नहीं हैं जो आने वाले हैं जो होने वाले हैं उनको अच्छे फल अच्छे बीच की तरह इस्तमाल करें और अच्छी भूमी पर रखें ताकि वो अच्छे आगे चल करके बढ़ें और फलें और अनेक प्रकार के फल आएं और परमिशर का वचन कहता है उसमें सौ गुना फल आए तो आज हमारा विस्वास इतना जरूर होना चाहिए तो मेरे पियों आए प्रात्ना करते हैं दूआ करते हैं आज अपने मन को धायर और विस्वास और साथ के साथ रखना ताकि आपके जीवन में परमिशर आपको धे सारी बरकत और आसीश दे सके प्रात्ना करते हैं हालेलुया धन्वादिशु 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 इंदिश्मसी के नाम से इंदनेम आफजियस इशमर्शी के नाम सम दूआ करते हैं, प्रात्ना करते हैं पितापरमिशर, जवाज़ आप के बच्चे, आपके बेटे के और बेटिया इस समझायों के लिए, युझे स्वास करते हैं, पितापरमिशर, आज उनके बच्चों के जब फल हैं, जो के कामों से पताअ परमिशे सी वक्त उनके जीवन से नेकल इस्जा मशी के नाम से इंदञें मावजीय सिस्जा मशी के नाम से हम आप से बिंते और दौा करते हैं प्राखना करते हैं अलेलुया धर्नवानि लजा ऑफ्चे अपके बेटे को सुनने वाले आप है उनकी हर प्रकार की दुख और हर प्रकार की समझ्याओं से उन्हें बचाने वाले आप है पिता परमीशर आलेलुया धनवादिशु धनवादिशु प्रभु आपकी सुत्ति हुआपकी महिमा इन दे नेम आफ जीजस इस मसी के नाम से वो हर प्रकार की दूश्ट आत्मा और गंदी आत्मा इनके जीवन से निकलने पाए हर प्रकार की समझ्चाओं के लिए हम दुआ करते हैं कि विंति करते हैं कि परमीशर आज जिनके बच्चे आज उदास हैं नोकरी को लेकर के पिता परमीशर जौब को लेकर के या बीमारी को लेकर के पिता परमीशर आप उसे हर प्रकार से छुटकारा देने वाले हैं इसमें प्रातना करते हैं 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 प्रातन आपकी महिमा करते हैं प्रभू की आज आपकी जीवन के द्वारा पिता परमीशर बहुत सारे लोग चंगे होंगे उनके जीवन में हरे काम के आप सफल करेंगे हर प्रकार की बीमारियों से आप उन्हें आजाद करेंगे हर प्रकार की दुख हर प्रकार की संकट से उन्हें आ हर परिवार उनके माता पिता भाई बहनों की रच्छा और सुरच्छा करने वाले हैं उनकी हर प्रकार से मदद और सहायता करने वाले हैं इस मसी के नाम से हम आपकी महिमा करते हैं आपकी प्रसंसा करते हैं कि परमीशर आज उनके जीवन की रच्छा कर सुरच्छा कर उनको ब दुश्ट आत्मों और बीमारियां मैं बहुत सारी मसी भाई बेनों को घर में देख पा रहा हूँ बहुत सारी तस्वीरे टैंगे हो लेकिन इस मसी के नाम से आज वो हर प्रकार के प्रात्ना करने के बाद अपने घर को अच्छी तरीके से देखें आज जिनके घरों में सैता कानी ताकत और हर प्रकार के बंधन आपके घर में बांग चुके इस मसी के नाम से जो लोग आप से जलते हैं जो लोग आप से जलन रखते हैं इस मसी के नाम से उनके हर प्रकार की मनो कामनाओ को जो चाहते हैं कि मेरे मन की अच्छा पूरी हो लेकिन इस मसी के नाम से उनकी जो दुष्ट आत्मा हैं गंदी आत्मा किसी प्रकार की मनसा पूरी ना होने पाए पिता परमिशर आप अपने बच्चों की रच्छा और सुरच्छा करने वाले हैं उन्हें देख रेक करने वाले हैं उन्हें बचाने वाले हैं उनकी हर प्रकार की समझ्चाव में आप उनकी की रच्छा और सुरच्छा करने वाला है इसमसी के नाम से इस नए साल में पिता परमिशा इनके जीवन की बदल पिता परमिशा के किया आप से बिंते और दुआ करते इसमसी के नाम से इनके हरे कामों में आप इने सफल बनाएं जो भी आपके बच्चे आपके बेटे और बे कुंछाने वाले मसीख के नाम से आप हैं अलेलईया अलेल उया धन्लवादिश्र न घ आग्या देते हैं। आग्या देते हैं। पानी उठाएंगे और आग्या देंगे वो हर एक मसी भायवेन प्रातना के अंतिम में वो पानी को पीएगे ताकि आपके जीवन में आपको ब्लेसिंग करेगा इस नए साल में आपके सरीर में जो भी किसी प्रकार के चमडी में किसी प्रकार के अंदर या किसी भी प्रकार की बीमारी होगी, या सिर में दर्द है, या पैरों में दर्द है, या घुटनों में दर्द है, या किसी भी प्रकार की बीमारी आपके हाथों में, आपके पैरों में, आपके सरीर में, आपके फेस में, आपके चहरे में, आपके किसी भी हिस्से में क्यों नहों, चाहिए वो की बीमारियों के लिए आग ग्या दएंगे जो जिसके सरीर में जो बीमारिय हैं जो दुख हैं परिशानिया हैं वो अज जो हैं किसी प्रकार का फ्योगर क्यों नहों बड़ इसे बड़े कैंसर क्यों नहों इश्मशी के नाम से आज वो सब जैसे ही ये पानी लोग पियेंगी शुमशी के नाम से हम आग्या देते हीं वो हर प्रकार की सैतानी ताकत, वो हर प्रकार के बंधन, जो काम में रुकावटे आ रही हैं, जो एक दूसरे से जलन रखते हैं शुमशी के नाम से, जो पडोसी इन से जलन रखता हैं शुमशी के हर वो प्रकार की समश्याइन के जीवन से निकलेंगे इशमश्य के नाम से विस्वास रखिए आपके जीवन से वो हर प्रकार के बीमारियां हर प्रकार के रोगाड़ों विशाड़ों हर प्रकार के जो काम आपकी नहीं बनते ही वो भी आपके काम बनेगे जिसके पेटों में दर्द है सीर में दर्द है या किसी प्रकार की हड़ी में कोई फ्रॉब्लम आ गई है फेक्चर हो गया है किसी प्रकार के उनके जीवन में इंफेक्शन हो गया इसमश्य के नाम से या किसी प्रकार का कोई घाव हो चुका इसमस्य के नाम से हम उसके लिए विंती करते हैं प्रात न करते हैं तुबा करते हैं इसमस्य के नाम से आज उनके जीवन से परमीशर मेरे स्रिष्टी के मालिक को धार करता पबित्र आत्मा के दोरा उनके जीवन में उस पानी में जाय पिता परमिशर और जैसे उस पानी को रिसीब करेंगे विस्वास के दोरा उसके जीवन में उसी वक्त जो भी बीमारी होगी जो भी दर्द होगा इस मस्य के नाम से वो ठीक होगा इस मस्य के नाम से विस्वास करत इशमश्य के नाम से जितने लोग परमिशर के वचन के द्वारा वेचते हैं पिता परमिशर उनके जीवन में बहुत आयसे आसी से ना इशमश्य के नाम से आज उनके बच्चों की जीवन की रच्छा कर सुरच्छा कर उन्हें देख लेकर उनकी हर प्रकार की बुराईयों को आप दूर करेंगे शमश्य के नाम से मैं जानता हो पीता पर्मिशरा आप şey मेसी के नाम से इजह क्वाइभ। सब्सक्राइब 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 वाले हैं जो आपकी सैतानी ताकत आपके बंधन, आपके कामों में रुकावट तिला रही है। आपकी बीमारिया नहीं ठीक हो रही, दुख नहीं ठीक जा रहा है। इस मश्एक के नाम से। करें आग्ये देते शुमसी के लिया एक करें कितारस्द माई चीज़ के नाम ईंड नह准 हरें की नाम व्हाइवड करते हैं आपको आसीज देने जा रहा इशु मसीख के नाम से पिता परमीशर आपके प्यारे बेटे इशु मसीख के नाम से पिता परमीशर आमिन मेरे प्रीव भाईवनों आपको भरोसा रखना और बिस्वास रखना इस प्रातना के दोरा जितने मसीख भाईवन हाथ में पाने लिये थे उसके जीवन में आज जो भी बीमारी होगी दोख होगी तकलीफ होगी वो सब कुछ दूर होगी यदि किसी के दर्द है तो आप उसे बिस्वास के दोरा उसे बिस्वास दिला करके प्रातना में जो आपने पानी लिया था उसे पिलाएए इसी वक्त आपके जीवन में बड़ी से बड़ी गवाही आएंगी और आप दिए गए स्क्रीन नमबर पर अपनी गवाही ओं को जरूर सेयर करें वीडियो बना करके ज करना चाहते हैं तो आप दिए गए आप दिए गए इस्क्रीन नमबर पर जो नमबर दिखाए उसमें आपदान रासी भेज सकते हैं परमिसर आपको उसमें बहुत सारी प्लेसिंग करेगा बहुत सारी आसीज देगा परमिसर आपके जीवन में बहुत सारी आसीज दे आमें